हालो दोस्तों आपका हमारे चैनल में स्वागत है आज हम बनाएंगे आलू और स्वाइबिन की सबजी वह भी मटर डाल कर जार हमने दो बड़े साइज का टमाटर लिया है है थोड़ा सा धनिया लिया है जो हमने अलू को देखिए तो चलिए रैस्पी शुरू करते हैं हम दिर हम नेकड़ाई रख दिया है अब इसमें हम डालेंगे सर्शो का तेल दो बड़ा चमच हम सर्शो का तेल डालेंगे कि स्वाबीन को हमें भूलना है तेल को गरम होने देंगे तेल गरम मौ चुका है अब इसमें हम डालेंगे स्वाबीन सब्सक्राइब तेल के बीचों बीच में ही डाले तो फिर साइड में जाता है तो यह चिपक नहीं लगता है यह देखिए हम पूरा बीच में ही डाले हैं कि सब्सक्राइब को हमें अच्छा कर्ण ब्राउन भूनना है कि सब्सक्राइब को बच्चों ला देंगे यह देखिए बीच में डाले को यह चिपकता नहीं है अच्छे से भून जाता है कि अब ब्राउन भूनिये इसको कि यह देखिए स्वाइबीन हमारा अच्छे से गोल्डन ब्राउन बढ़ियां भून चुका है अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे इसे ही आपको भी स्वाइबीन को बढ़ियां भूनना है तो बहुत ही तेश्टी सब्जी बनती है ज़र देखिए स्वाइबीन को हमने एक प्लेट में निकाल लिया है इदुर कडाई में थोड़ा सा तेल कम है तो थोड़ा सा तेला और हम डाल देंगे सर्षू का एक बड़ा चम्मच तेल हलका सा घरम हो जाए अब हम इसमें बारिक कटेवी प्याज डाल देंगे प्याज को हमें अच्छे से भूनना है बढ़ियां कि जारा प्याज हमने डाल दिया है लंबे साइज का आप भी काटे ऐसे हम अप्याज को चला देंगे इतना ही ज्यादा नहीं भूनना है आपको अब इसमें हम आलू डाल दें क्योंकि आलू भूनेंगे तो प्याज भी अच्छे से भून जाएगा इसके सारा आलू हम डाल देंगे सभी को अच्छे से मिलाएंगे हम आलू को एक बार अच्छे से चला देंगे इसके अलका अलका भूनने भी लगा है बहुत ही टेश्टी सब्जी बिनेंगे उबर आलू को हम और अच्छे से चला देंगे इतके आलू हमारे अलका भून चुका है अब इसमें हम मटर डाल देंगे मटर को भी हम एक दू मिनिट तक अच्छे से भून लेंगे एक मिनट बाद हम चेक करेंगे एक मिनट बाद चेक करेंगे यह देखें मटर भी भून चुका है अलू मटर प्यार सबच्छे से भून चुके हैं अब इसमें हम अध्रक लैसुन मिर्ची का पेस्ट डालेंगे एक चेमच डाल दियें थोड़ा सा और डालेंगे हम जादा तीखा सबजी नहीं बना रहें नॉर्मल पर अगर आपको तीखा पसंद दे तो आप थोड़ा सा और अक्ष्ट डाल सकते हैं अध्रक लैसुन मिर्ची का पेस्ट सबी चीजों को अच्छे से मिलाएंगे बढ़िया भून लेना है उसको भी पेस्ट को भी अधिक अभी दर इसको चलाएंगे अच्छे से पेस्ट को आपको भूनना है कि महक निकल जाए लैसुन का अब इसमें हम मसाला डालेंगे ज्याद मसाला हम ने डालेंगे चार चम्मच हमने डाला है कम मसाले में सबजी बना रहे हैं अब सभी को अच्छे से मिला लेंगे चार चम्मच मसाला ही आप डालेंगे थोड़ा सा पानी डाल देंगे कि मसाला जले ना मसाला को भी अच्छे से भूनना है आप चाहे तो सूखा सब्जी भी बना सकते हैं हम ढग देंगे एक मिनट तक चेक भूनेंगे हम एक मिनट बाद हम चेक करेंगे मसाला भूना है कि नहीं अच्छे से चला देंगे हम मसाला भून चुका है अब इसमें हम टमाटर भी डाल देंगे टमाटर को हमने था मोटे साइज में काटा है अच्छे से मिला देंगे साथ में थोड़ा सा नमक डालेंगे कि टमाटर अच्छे से मेल्ट हो जाए थोड़ा सा पानी डाल देंगे हम सबी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे सबी चीज अच्छे से मिल चुकी है हमें गैस की फ्लेम ज्यादा तेज नहीं करना है हलका ही रहे तेज दग देंगे दो मिनाट बाद चेक करेंगे दो मिनाट हो चुके है हम चेक करेंगे मसाला हमारा चैसे बुन चुका है और टमाटर ही मेल्ट हो चुका है चला देंगे हम मुटे मुटे टमाटर अब काते तो जल्दी मेल्ट हो जाता है यह दिके टमाटर चाथा अभी मेल्ट हो चुका है थोड़ा भी और भूनना है हमें गैस की फ्लेम अब तेज कर देंगे ठक देंगे हम चेक करेंगे हम एक मिनट बाद यहीं कि मसाला सब अच्छे से मुझ चुका है चला देंगे हम अब इन भी साथ में डाल देंगे धनिया भी डाल देंगे बार ही कटा हुआ सभी चीजों को अच्छे से मिलाएंगे अब इसमें हम पानी डालेंगे पानी हम ज़्यादा नहीं डालेंगे सबजी सुखाई बनाएंगे सभी चीजों को अच्छे से मिला देंगे थोड़ा सा पानी और डाल देंगे तीन गिलास एब धाई गिलास गरीब पानी है कि आलू भूने हैं तो भी थोड़ा पक चुका है ढग देंगे इसकी फ्लेम तेज रहा है पांच मिनट बाद हम चेक करेंगे इदे के सब्जी में उबाल आ चुका है जला देंगे हम और सब्जी सुखाई बिनाएंगे कि आलू पकजे देगे आलू को हम चेक करेंगे पकाए कि ने इसके हलका सा पक चुका है अभी थोड़ा बाकी है अब गैस की फ्लेम हलका धीमा कर देंगे ज्यादा तेज ने ढग देंगे हम आप कि यह कि दो मिनट बाद हम चेक कर रहे हैं कि सब्जी हमारी पक चुकी है पाच मिनट बाद हम आपको दिखा रहा है सब्जी अगर आपको यह रेस्पी अच्छे लगी थी प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें कर दो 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 मिनट रहा है